पहाडों कि नानी शिमला में मोसम ने पूरी तरह से करबट ले ली है आसुबा सवेरे से ही मोसम पूरी तरह से खराब बना हुआ था आलांकि रुख रुख कर बारिश का दोर भी जो है वो आजारी आ रहा है हलकल की बूंदा बांदी अभी भी जो है वो शुरू हो गई है लेकिन दूसरी और आप देख सकते हैं कि धुन का प्रकॉप जो है वो कितना देखने के लिए यहाँ पर मिल रहा है गनी धुन जो है यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है सची वाले के साथ की यह तस्वीर है और इसमें आप देख सकते है कि किस तरह से जो है वो धुंद यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है मौसम बिग्यान के इंदर शिमला की माने तो आगामी 19 अगस तक मौसम पूरी तरह से खराब बना रहने का पूरवनमान मौसम बिग्यान के इंदर शिमला की तरफ से लगाया गया है यलो अलाट भी जो है वो जारी के आ गया है साथ ही आपको बता दे कि आज के लिए जो है वो फ्लेश फ्लेश फलेट की चताबनी भी जारी की गई है फिलाल आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो है वो धुन्द यहां पर चाही हुई है दिन के इसमें ही लोगों को जो है वासवेरे से ही बारिश देखने के लिए मिली है येलो लर्ट जो है अगामी दिनों के लिए भी आजारी क्या गया है और जिसकी बज़े से अब तापमान में भी हलकी यलकी गिरावट दर्ज की जा रही है शिमले की ये तस्वीरे हैं और आप देख सकते हैं किस तरह से जो है वो बहानियों की स्पीड में भी कमी देखने के लिए मिल रही है क्योंकि दुन का प्रकौप भी इतना तेज है यहाँ पर आप देख सकते हैं घनी दुन यहाँ पर चाहि हुई है ठंडी हवाएं लगातार यहाँ पर चली हुई है और उसी के बीच में बारिश भी यहाँ पर शुरू हो गई है आपको बता दे कि अगामी 24 गंटों के लिए फ्लेश फ्लेश फ्लेड की चताबनी जिला सिर मौर के लिए मौसम विवाग के तरफ से जारी की गई है साथ ही यह एडवाईजरी भी जारी की गई है कि नदी नाले वाले क्षित्रों में ना जाएं क्योंक जबनी दुण्द का प्रकोब जो है देखने के लिए मिल रहा है वहान की रफ्तार में जो है कमी देखने के लिए मिल रही है गने धु став शुमिल्यम्ना में अच्या हुई है तो 21 फिस्दी कम बारिश अभी तक मौनसून सीजन के दौरान दर्ज की गई है, हालैंकि बता दें कि अगस्त महीने में हिमाचर प्रदेश में 22 फिस्दी जादा बारिश अभी तक दर्ज की गई है, आने वाले दिनों में इसकी भरपाई होती हुई भी नजर आ सकती है, ज़ आजकर शिमला की अतस्वीरों में आप देख सकते हैं इस तरह से जो है वो धुन्द कापर को देखने के लिए मिल रहा है तो फ्लाल इस लाइश्ट्रीम में सिर्फ इतना ही देखते रहे हैं आप समचार पर्स टू दा पॉइंट